हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि UP Scholarship यानी कि उत्तर प्रदेश छात्रवृत्ति 2023-24 का पैसा कब तक आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे। चाहे आप किसी भी कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हो, general, OBC, SC, ST, minority, या फिर आप कोई भी कोर्स करते होंगे, या फिर आप प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक, किसी भी कोर्सेज के किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स होंगे, तो आपके UP Scholarship 2023-24 का पैसा कब तक आपके बैंक अकाउंट में चलाएगा। ठीक है, इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले प्री मैट्रिक के बच्चों के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जो बेसिक और बुनियादी चीजें हैं कि आपको स्कॉलरशिप का लाभ कब मिलेगा, जब आपका जो स्टेटस है वो verified recommended by district scholarship committee होगा, तभी आपको अपने स्कॉलरशिप का लाभ आपको मिल पाएगा। अदरवाइज अगर रिजेक्ट होगा या फिर पेंडिंग होगा तो इस केस में आपको स्कॉलरशिप का लाभ नहीं मिलेगा। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो ई केवाईसी होना चाहिए, एनपीसीआई से मैप्ड होना चाहिए, या फिर कहिए कि ब्लॉक नहीं होना चाहिए। अगर किसी कारणवश आपका ब्लॉक हो जाता है, एनपीसीआई हट जाता है, आधार कार्ड वहां से रिजेक्ट हो जाता है, तो इस केस में स्कॉलरशिप का लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। जब पैसा भेजा जाएगा तो वो क्रेडिट नहीं हो पाएगा और दोबारा आपका पैसा नहीं भेजा जाएगा। तो ऑफिशियल नोटिस में भी सारी चीजें मेंशन है कि कम से कम हर 2-3 महीने में आपको ट्रांजैक्शन वगैरह कर लेना है कि हाँ आपके बैंक अकाउंट में सारी चीजें व्यवस्थित हैं। सबसे पहले प्री मैट्रिक यानी कक्षा 9-10 के बच्चों की बात करें, चाहे आप किसी भी कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे, general, OBC, SC, ST, minority, तो 8 मार्च 2024 तक यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मांग सृजन यानी कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डाटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मांग सृजन, सृजित करना, यानी कि जो आपका पैसा होता है स्टेट शेयर और सेंट्रल शेयर दोनों का होता है 40% 60% करके, तो आपकी जो राज्य इकाई का कह लीजिए कि पैसा वगैरह है उससे मांग सृजित कराना आठ मार्च 2024 तक कंप्लीट कर दिया जाएगा और 15 मार्च 2024 तक आप प्री मैट्रिक के बच्चों का पैसा वगैरह उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। हो सकता है कभी-कभी ये पैसा आपका दो शिफ्ट में भी आ सकता है, आधा आधा करके कभी-कभी होता है कि डायरेक्टली विभाग के द्वारा जैसे अगर दोनों शेयर मिल जाता है तो दोनों पैसा आपका इकट्ठे भेज दिया जाता है, पूरा पैसा भेज दिया जाता है, और कभी-कभी दो शिफ्ट में भी करके आ सकता है। इसी प्रकार से अगर पोस्ट मैट्रिक के बच्चों की बात करें, इनकी कक्षा 11 12 या फिर उससे ऊपर की जो भी पढ़ाई, जो भी कोर्सेज आप करते हैं, यूजी पीजी डिप्लोमा के, जैसे B A B S C, M M S C, B com, M com, D El Ed, I T I, polytechnic, B Tech, B C A, M C A, B M S या फिर नर्सिंग के कोर्स वगैरह, डिप्लोमा के, फार्मेसी के कोर्स वगैरह जो भी आप करते हैं, तो आपका जो पैसा आने वाला है वो आने वाला है आपका 17 तारीख तक आपके कह लीजिए कि मांग का सृजन कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर के से लॉग डाटा के आधार पर, यानी कि जितने के लिए कि डाटा वगैरह जितने फॉर्म वगैरह वेरीफाइड हुए हैं नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर द्वारा की राज्य इकाई से मांग सृजित करना कंप्लीट हो जाएगा 17 मार्च 2024 तक, ठीक है। और 22 मार्च 2024 तक आप सभी स्टूडेंट का पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। ये डेट थोड़ी बहुत अब हो सकता है 22 की डेट में सभी का पैसा ना आ पाए, किसी का 23 को आए, किसी का 24 को आए, कुछ एक दो दिन चार पांच दिन इधर उधर हो सकता है, लेकिन ऑफिशियल नोटिस में जो डेट मेंशन है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि प्री मैट्रिक के बच्चों का 15 तक और जो पोस्ट मैट्रिक या फिर post matric other than inter के बच्चे हैं उनका 22 मार्च 2024 तक उनके बैंक अकाउंट में पैसा वगैरह क्रेडिट हो जाएगा। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। आप सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लें, और जो स्टूडेंट टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, उसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाजत दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।